नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel K N C Kusum net classes में। साथियों, आज से हम लोग एक नए चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं जिसका नाम है वैदिक सिविलाइजेशन, जिसको आप हिंदी में वैदिक सभ्यता के नाम से जानते हैं। तो हम लोग इस चैप्टर की शुरुआत करने से पहले एक बार सिलेबस पे फोकस करेंगे कि सिलेबस में हमें क्या-क्या पढ़ना है, उसके बाद हम लोग एक-एक करके वीडियो के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर सिलेबस में यूनिट वन में जाइए और यूनिट वन के चौथे हिस्से में जाइए। आप यहाँ पर देख सकते हैं यूनिट वन का चौथा हिस्सा, ठीक है, जहाँ से आपका वैदिक एंड लेटर वैदिक पीरियड्स की शुरुआत होती है। इसमें मुख्य तौर पे हमें पढ़ना है Aryan Debates के बारे में, जिसमें मूल तौर पे हम लोग पढ़ेंगे कि आर्यन को लेकर के कन्फ्यूजन्स है कि आर्यन मूल तौर पे कहाँ के रहने वाले थे। उसके बाद पॉलिटिकल एंड सोशल इंस्टीट्यूशंस के बारे में पढ़ना है, यानी कि राजनीतिक एवं सामाजिक संस्था के बारे में। उसके बाद स्टेट स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, राज्य की क्या संरचना थी। उसके बाद थ्योरीज ऑफ स्टेट के बारे में, यानी वहाँ से स्टेट का निर्माण होना शुरू होता है, तो स्टेट के निर्माण के लिए कौन-कौन से कारक जिम्मेवार थे, उन तमाम चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। और उसके बाद इमरजेंस ऑफ वर्णाज, ठीक है, यानी वर्ण सिस्टम की जो शुरुआत होती है, वर्ण व्यवस्था की शुरुआत होती है, उसके बारे में बातें होंगी। और उसके बाद सोशल स्ट्रैटिफिकेशन, ठीक है, उसके बाद रिलीजियस एंड फिलोसॉफिकल आइडियाज़, यानी कि धार्मिक एवं दार्शनिक विचारों का उत्पत्ति, जो कुछ भी होता है वैदिक काल में उसके बारे में बातें होंगी। उसके बाद इंट्रोडक्शन ऑफ आयरन टेक्नोलॉजी, यानी कि, अ, लोहे का आविष्कार होता है, ठीक है, लौह प्रौद्योगिकी का जब पहली बार आगमन होता है भारत में, उसके बारे में बातें होंगी। और लास्ट में बातें होंगी मेगालिथ्स ऑफ साउथ इंडिया, यानी कि दक्षिण भारत में पाए जाने वाले सूक्ष्म उपकरण के बारे में। तो आज का लेक्चर हम लोगों का मुख्य तौर पे Aryan Debates के बारे में होने वाला है। उसके बाद ज्योग्राफिकल एरिया जो था ऋग्वैदिक पीरियड का, उसके बारे में बात करेंगे। और तीसरा बात करेंगे लास्ट का जो टॉपिक है इंट्रोडक्शन ऑफ आयरन टेक्नोलॉजी, उसको हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे ताकि चैप्टर को समझने में आपको ज़्यादा सहूलियत होगा। इसलिए हम लोग शुरुआत करेंगे introduction of Aryan, uh, iron technology से, उसके बाद Geographical Extent के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद लिटरेरी सोर्सेज के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आइए आज के लेक्चर की हम लोग शुरुआत करते हैं। आ, आप हमेशा की तरह हमारे साथ चीज़ों को लिखते चलेंगे, जो भी न्यू फैक्ट्स आपको मिलेंगे उसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। और ध्यान रखिएगा, हम बोर्ड पे सारे चीज़ों को ऑब्जेक्टिव में लिखते हैं, लेकिन हम उन सारे चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं बारी-बारी से। इसीलिए आप कोशिश कीजिएगा कि आप जब भी नोट्स तैयार करें तो उसे सब्जेक्टिव फॉर्म में तैयार करें, ऑब्जेक्टिव फॉर्म में नोट्स कभी भी मत तैयार कीजिएगा, क-, खासकर, अ, हिस्ट्री का, इतिहास का नोट्स तो बिल्कुल भी नहीं ऑब्जेक्टिव फॉर्म में तैयार कीजिएगा। तो आइए अब हम लोग शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की बारी-बारी से।
तो हमेशा की तरह आप लिखने से ज़्यादा समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे फर्स्ट अर्बनाइजेशन के बारे में। ठीक है, इसको फर्स्ट अर्बनाइजेशन के नाम से भी जाना जाता है, या इससे फर्स्ट अर्बनाइजेशन नहीं, इसको आप लौह युग कहिए। ठीक है, यानी लौह प्रौद्योगिकी का प्रारंभ भारत में कब होता है, मूल तौर पे इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। उससे पहले भारत में जब लौह का आविष्कार होता है, लोहे का आविष्कार होता है, उससे पहले आप यह जानिए कि विश्व में पहली बार लोहे का आविष्कार कब होता है। तो ध्यान रखिएगा, विश्व में 1800 से लेकर के 1200 ईसा पूर्व, यानी 1800 से लेकर 1200 बीसी में हिती नामक जनजाति के द्वारा, ठीक है, हिती नामक जनजाति के द्वारा, जो कि एशिया माइनर वाले प्लेस में, कहाँ पर, एशिया माइनर वाले प्लेस में शासन कर रही थी, उनके द्वारा पहली बार लोहे का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ से तीन सवाल बन रहे हैं। पहला, किस जनजाति के द्वारा विश्व में पहली बार लोहे का उपयोग किया जाता है? तो हिती नामक जाति या हिती नामक जनजाति के द्वारा। हिती नामक जनजाति दुनिया में कब एग्जिस्ट कर रहे थे? तो 1800 ईसा पूर्व से लेकर 1200 ईसा पूर्व के बीच। उसके बाद वो लोग कहाँ पर शासन कर रहे थे? तो एशिया माइनर वाले प्लेस में शासन कर रहे थे। तो तीन सवाल यहाँ से आपसे पूछे जा सकते हैं। अब मैं जब भी पढ़ाता हूँ आपको तो सवालों की संभावनाओं को भी बताता हूँ कि सवाल कहाँ कहाँ से और किस तरीके से पूछे जा सकते हैं। तो यदि आप लिखने के लिए इच्छुक होते हैं तो आप उन सारे चीज़ों को लिख सकते हैं, अन्यथा आप समझने की कोशिश ज़्यादा कीजिए। उसके बाद जब हम यह जान गए कि विश्व में पहली बार लोहे जब आया, यानी कि लोहा का आविष्कार 1800 ईसा पूर्व से लेकर 1200 ईसा पूर्व के बीच में होता है, तो इससे एक चीज़ क्लियर हो गया दोस्तों कि यदि कोई आपसे कहे या फिर आपके एग्जामिनेशन में आपसे सवाल पूछा जाए कि भारत में लोहे का आविष्कार कब हुआ और वह टाइम पीरियड यदि 1200 बीसी से पहले का दे देता है तो आप निश्चित तौर पे उस तिथि को गलत मानेंगे, क्योंकि दुनिया में पहली बार लोहा आ रहा है 1200 बीसी में, तो 1200 बीसी से पहले भारत में आने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, तो यह फैक्ट को याद रखिए। उसके बाद देखिए, मार्टिमर व्हीलर भारत के एक इतिहासकार और साथ ही साथ आर्कियोलॉजिस्ट हुए हैं, जिनका कहना है कि हखमनी शासक के द्वारा, ठीक है, हखमनी शासक कहाँ के थे? ईरान के थे। ठीक है, हखमनी शासक ईरान के रहने वाले थे, तो ईरानी थे। तो मार्टिमर व्हीलर ने कहा है कि भारत में पहली बार लोहे का प्रयोग ईरानी शासक यानी हखमनी वंश के शासकों द्वारा किया गया। तो आपसे सवाल पूछा जाए कि किस विद्वान का मानना है कि भारत में पहली बार लोहे का प्रयोग हखमनी शासकों के द्वारा किया गया, तो वह मार्टिमर व्हीलर साहब ने कहा था। दूसरा सवाल आपसे पूछा जाए कि हखमनी शासक बेसिकली किस मूल के थे, तो ईरानी मूल के थे। क्लियर है? आगे आते हैं, अब आते हैं तीसरे पॉइंट पे, ऋग्वैदिक काल में लोहा। ठीक है, ऋग्वैदिक काल में लोहे का कोई भी प्रमाण नहीं मिलता है, क्योंकि ऋग्वैदिक काल का फेज आपको पता है कब से कब है, एक पंद्रह सौ बीसी से लेकर एक हज़ार बीसी, ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखिए पंद्रह सौ बीसी से लेकर एक हज़ार बीसी ऋग्वैदिक काल का फेज है, ठीक है। तो इस दौरान भारत में लोहे का आविष्कार नहीं होता है, इस दौरान भारत से लोहे का प्रमाण नहीं मिलता है। इसके बाद आएगा जैसे ही ऋग्वैदिक पीरियड खत्म होगा उसके बाद लोहे का आविष्कार होगा भारत में एक हज़ार बीसी के आसपास। तो तीसरा पॉइंट था हमारा ऋग्वैदिक काल में लोहे का कोई प्रमाण नहीं मिलता है। यदि आपसे सवाल पूछा जाए कि क्या ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक पीरियड में लोहा एग्जिस्ट कर रहा था, तो बिल्कुल नहीं कर रहा था। उसके बाद उत्तर वैदिक काल में आते हैं, लेटर वैदिक पीरियड में, तो उस समय अथर्ववेद में, ठीक है, किसमें, अथर्ववेद में श्याम अयस नाम का शब्द का जिक्र होता है, ठीक है, और वह शब्द बेसिकली लोहे के लिए प्रयोग किया जाता है। इसका अर्थ क्या है दोस्तों कि लेटर वैदिक पीरियड में हमारे पास लोहा आ चुका था, भारत में लोहे का आविष्कार हो चुका था, ठीक है। उसके बाद पांचवें पॉइंट पे आते हैं और पांचवा पॉइंट है ईसा पूर्व आठवीं सदी में भारतीयों को लोहे का ज्ञान, ठीक है, यानी आठवीं बीसी में, ठीक है, एट सेंचुरी बीसी में भारत के लोगों को लोहे का ज्ञान पहली बार हुआ। उसके बाद अगले पॉइंट पे आते हैं आर्कियोलॉजिस्ट लोगों का, यानी कि भारत के पुरातत्ववेत्ता हैं जितने भी आर्कियोलॉजिस्ट और हिस्टोरियंस, उनका मानना है कि भारतीय लोगों को लोहे का ज्ञान एक हज़ार बीसी में हुआ, यानी जैसे ही ऋग्वैदिक फेज खत्म होगा उसके बाद भारतीयों के अंदर लोहे का ज्ञान आएगा और कृषि के क्षेत्र में भयानक बड़ी सी क्रांति आएगी। उसके बाद बात करते हैं जब एक हज़ार बीसी में भारत में लोहे का प्रमाण मिला, उसके बाद भारत के कई सारे हिस्सों में लोहे से, लोहे के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, जैसे अतरंजी खेरा से, उसके बाद आलमगीरपुर से, उसके बाद मथुरा से, जो कि यह सारे के सारे प्लेस उत्तर प्रदेश के हैं। उसके बाद रोपड़ जो कि पंजाब का हिस्सा है, तो रोपड़ से हमें लोहा का साक्ष्य मिलता है। उसके बाद उज्जैन जो कि मध्य प्रदेश का है, कायथा संस्कृति से, उसके बाद सोनपुर जो कि बिहार का हिस्सा है, और नोह और चिरांद जो कि यह भी बिहार का सारण जिले का हिस्सा है। तो यह तमाम जगहों से एक हज़ार बीसी के बाद हमें लोहे का ज्ञान प्राप्त होता है, वहाँ से लोहे के प्रमाण प्राप्त होते हैं। उसके बाद एक पॉइंट और याद रखिए, अगला पॉइंट, थाईलैंड का बानाइची नाम का एक प्लेस है, ठीक है, थाईलैंड का बानाइची नाम का एक प्लेस है। यदि मान लीजिए ऑप्शन में एशिया माइनर वाला पीरियड नहीं रहा और यह ऑप्शन में नहीं रहा, तो यदि यह पूछा जाए कि विश्व में प्राचीनतम लोहे का प्रमाण कब आया, तो दो ऑप्शन, पहला यदि यह रहा एशिया माइनर का हिती जाति तो यह टिक करेंगे, यदि यह नहीं रहा तो फिर इसको टिक करेंगे थाईलैंड का बानैची नामक प्लेस पर 1600 ईसा पूर्व से लेकर 1200 ईसा पूर्व, ठीक है, 1600 बीसी से लेकर 1200 बीसी के बीच में थाईलैंड के बानैची नामक प्लेस पर पहली बार लोहे का प्रमाण प्राप्त होता है। क्लियर है। उसके बाद लास्ट पॉइंट पे आते हैं, कृषि उत्पादन में क्रांति का दौर। अब आप देखोगे कि जब लोहे का आविष्कार होगा, जब हमारे पास लोहा आ जाएगा तो हम लोग लोहे के माध्यम से कई तरह के औजार, कई तरह के उपकरण बनाएंगे और उनसे हम लोग खेत जोतने के लिए उसका इस्तेमाल करेंगे, पेड़ को काटने के लिए, जंगल को काटने के लिए इस्तेमाल करेंगे और फिर जंगल को काटकर उसको जलाएंगे और फिर उसको उर्वरक भूमि के रूप में परिवर्तित करेंगे और फिर वहाँ पर हम लोग फसल उपजाने का काम करेंगे। तो आप देखोगे कि जिस तरीके से लोहा का आविष्कार आता है, होता है, उसके बाद अचानक से, ठीक है, उसके बाद अचानक से कृषि के क्षेत्र में बहुत बड़ी सी रिवॉल्यूशन आती है। तो आपसे सवाल पूछा जाए कि कृषि उत्पादन में क्रांति का मुख्य वजह क्या था, तो लोहे का, ठीक है, लौह प्रौद्योगिकी का प्रयोग, लौह प्रौद्योगिकी की शुरुआत। तो भारत में कब हुई? 1000 बीसी में। विश्व में कब हुई थी? तो 1800 से लेकर 1200 बीसी के बीच में। तो यह दोस्तों लौह प्रौद्योगिकी के बारे में कुछ फैक्ट्स थे, मेरे ख्याल से यह चीज़ें क्लियर हो गई होगी। अब आते हैं हम लोग मूल तौर पे बात करते हैं Vedic Civilization के बारे में, ठीक है। चलिए एक सेकेंड, अब देखते हैं हम लोग Vedic Civilization का पीरियड जो है दोस्तों वह है 1500 से लेकर 600 बीसी तक। पहले इसका फेज, पहले इसका टाइम आप याद कर लीजिए, अपने माइंड में इसको फिक्स कर लीजिए। 1500 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व तक लगातार वैदिक सभ्यता एग्जिस्ट करती है। वैदिक सभ्यता को मूलतः दो हिस्सों में बांटा गया है। कितने हिस्सों में? दो पीरियड में बांटा गया है। पहला को बोलते हैं ऋग्वैदिक पीरियड, दूसरे को बोलते हैं लैटर वैदिक, हिंदी में उत्तर वैदिक काल बोलते हैं। अब हम लोग एक एक करके बारी बारी से बात करेंगे। सबसे पहले ऋग्वैदिक पीरियड के बारे में बात करेंगे और हर एक पीरियड के बारे में हम लोग किन किन चीज़ों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आप उस पॉइंट को जान लीजिए, ताकि जब भी मैं उस काल के बारे में या किसी भी पीरियड के बारे में बताऊं तो आपके माइंड में वो चीज़ें पहले आ जानी चाहिए। तो किसी भी काल के बारे में जानकारी जब प्राप्त करना हो हमें, तो हम उसके पहले भौगोलिक कंडीशन के बारे में बात करेंगे कि वह जब पीरियड है उस समय जो सिविलाइजेशन एग्जिस्ट कर रहा है वो मूल तौर पे किन किन ज्योग्राफिकल लोकेशंस पर एग्जिस्ट कर रहा था, यानी उसके एक्सटेंट के बारे में बात करेंगे, उसके विस्तार के बारे में बात करेंगे। तो पहला पॉइंट भौगोलिक स्थिति के बारे में बात करेंगे, दूसरा उसके सामाजिक स्थिति के बारे में बात करेंगे। आप यहाँ पर मैंने लिखा है, आप यहाँ पर इसको देख सकते हो और आप लिखते चलिएगा, ठीक है। पहला पॉइंट ज्योग्राफिकल कंडीशन के बारे में बात करेंगे, उसके बाद सोशल कंडीशन के बारे में बात करेंगे, फिर पॉलिटिकल कंडीशन के बारे में बात करेंगे और फिर इकोनॉमिकल कंडीशन के बारे में बातें होंगी और उसके बाद लास्ट में उस समय का कल्चरल कंडीशन क्या है उसके बारे में बात करेंगे, जिसमें कल्चरल कंडीशन में हम लोग पढ़ते हैं रिलीजियस कंडीशन भी है, एजुकेशनल कंडीशन भी है, उसके साथ साथ उस समय महिलाओं की क्या स्थिति है, शिक्षा की क्या स्थिति है, इन तमाम चीज़ों के बारे में हम लोग कल्चरल एजुकेशन में, कल्चरल रिफॉर्म्स में पढ़ते हैं। ठीक है, तो मूल तौर पे पांच चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, भौगोलिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक। ठीक है, अब आइए बारी बारी से हम लोग बात करते हैं। पहले हम लोग ऋग्वैदिक फेज के बारे में बात करेंगे, ध्यान रखिएगा ऋग्वैदिक काल के बारे में हम लोग बात करेंगे, इसके भौगोलिक स्थिति, सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और उसके साथ साथ सांस्कृतिक। उसके बाद जब ऋग्वैदिक फेज का यह सारा पॉइंट खत्म हो जाएगा तब हम लोग बात करेंगे लेटर वैदिक के बारे में, और फिर उसमें भी हम लोग इसी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बात करेंगे, ज्योग्राफिकल के बारे में पहले, फिर पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिकल और कल्चरल। तो आइए अब हम लोग ऋग्वैदिक काल की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यह जानिए कि ऋग्वैदिक काल का फेज 1500 बीसी से लेकर 1000 बीसी माना गया है और लेटर वैदिक का फेज 1000 बीसी से लेकर 600 बीसी माना गया है। अब देखिए, उससे पहले आपको पता होगा कि सिलेबस में आर्यन डिबेट नाम का एक चैप्टर शामिल किया गया है। आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है आर्यन डिबेट। ठीक है, तो आर्यन डिबेट को शामिल किया गया है, इसलिए सबसे पहले हम लोग आर्यन डिबेट को जानेंगे। आर्यन डिबेट क्या है दोस्तों? ठीक है, जब आप देखोगे कि हड़प्पा सभ्यता का पतन होता है कब, 1750 बीसी में, और उसके बाद Vedic Civilization की शुरुआत 1500 ईसा पूर्व से होती है। तो बीच का जो 200-250 साल का इतिहास है उसके लिए हमारे पास कोई भी ना आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हैं, ना ही लिटरेरी सोर्सेज हैं अध्ययन करने के लिए। ठीक है, तो कई लोगों का मानना यह था कि हड़प्पा सभ्यता का पतन आर्यों के आक्रमण के वजह से हुआ। तो इसको लेकर बहुत सारे लोगों के बीच में, बहुत सारे स्कॉलर्स डिस्प्यूट्स, स्कॉलर्स के बीच में डिस्प्यूट हो गया, मतभेद हुए। ठीक है, और उन्होंने कई लोगों ने आर्यंस को माना कि वो मिडिल ईस्ट से चलकर आए थे, कई लोगों ने जर्मनी से माना, कई लोगों ने हंगरी से माना, उसके बाद कई लोगों का कहना था कि यह रसिया से चलकर के आए थे। तो यह तमाम तरीके के डिबेट्स हैं, तो उसके बारे में हम लोग एक बार देखेंगे। इसी को मूल तौर पे हमारे सिलेबस में आर्यन डिबेट्स के नाम से रखा गया है। आइए अब बात करते हैं, पहला तर्क है दक्षिणी रूस के बारे में। ठीक है, आर्यों के बारे में बताया गया कि आर्य मूल तौर पे दक्षिणी रूस से चल करके आए थे। ठीक है, ऐसा किसने कहा? गॉर्डन चाइल्ड ने। नाम ध्यान रखिएगा, नाम लिखते चलिएगा आप हमारे साथ, नोट्स जब बनाइए अच्छे से ताकि एग्जाम टाइम में आपको रिवीजन करने में सुविधा हो सके। दक्षिणी रूस से आर्य चल करके आए थे, ऐसा किन्होंने कहा? गॉर्डन चाइल्ड ने कहा, पिगट महोदय ने कहा, उसके बाद मेयर ने कहा, उसके बाद नेहरिंग ने कहा। यह चार हिस्टोरियन हैं, चारों के चारों आर्कियोलॉजिस्ट भी हैं। इन चारों का मानना यह था कि आर्यन दक्षिणी रूस से चल करके भारत आए हैं। ऐसा क्यों मान रहे थे? क्योंकि साउथ रसिया में, ठीक है, दक्षिणी रूस में जिस घोड़े का प्रमाण मिला है, जिस घोड़े का अवशेष मिला है, सेम वही अवशेष ऋग्वैदिक काल में भारत में भी प्राप्त होता है। तो उन दोनों की समानता को देखते हुए, उन दोनों की सिमिलरिटी को देखते हुए इन लोगों ने इस कंक्लूजन पे, इस निष्कर्ष पे पहुंचा कि दक्षिणी रूस से ही चल करके आए थे आर्यन। ठीक है, क्लियर है। आगे आते हैं हम लोग दूसरे पॉइंट पे।
दूसरा पॉइंट है, इन्होंने कहा कि जर्मनी से चल करके आए थे और जर्मनी के पास ही एक प्लेस है जिसका नाम है स्कैंडिनेविया, ठीक है। तो इनका कहना था कि आर्य मूल तौर पे स्कैंडिनेविया से चल करके आए थे। अब ये मानने वाले कौन-कौन लोग थे, एक तो पेन का नाम है, ठीक है, यह भी हिस्टोरियन है, आर्कियोलॉजिस्ट है, ज्योग्राफर भी है। पेनका और हर्ट, ठीक है, यह दोनों हिस्टोरियन है। इन दोनों ने माना है कि आर्यन जर्मनी के स्कैंडिनेविया नामक जगह से चलकर आए हैं, कहाँ, भारत में। उसके बाद इनका जो तर्क था, इनका जो लॉजिक था, इन्होंने कहा कि भारोपीय भाषा, ठीक है, आर्यन जब चल करके आए थे इंडिया में तो वह भारोपीय भाषा बोलते थे, ठीक है, जिसको भारत और यूरोप का मिला हुआ मिक्स लैंग्वेज कहा गया है। तो भारोपीय भाषा मूल तौर पे स्कैंडिनेविया के लोग बोलते थे। तो भाषा की सिमिलरिटी को देखते हुए, ठीक है, भाषा की समानता को देखते हुए पेनका और हर्ट ने, ठीक है, पेनका और हर्ट नामक दो विद्वानों ने इस निष्कर्ष पे पहुंचा कि आर्यन मूल तौर पे जर्मनी के स्कैंडिनेविया से चलकर आए थे। क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है? तो फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग और तीसरे पॉइंट पे आते हैं। और तीसरा पॉइंट है हमारा उत्तरी ध्रुव से चलकर आए थे, ठीक है। यह एक भारत के स्कॉलर हुए हैं और कांग्रेस के नेता भी हुए हैं और यह कांग्रेस के कभी भी अध्यक्ष नहीं बन पाए थे, जिनका नाम है बाल गंगाधर तिलक। आप लाल बाल पाल का नाम सुने होंगे, जो कि गरम दल के मुख्य नेता थे। जब 1907 में कांग्रेस का विभाजन हो गया था तब लाल बाल पाल ने मिलकर एक अलग दल बनाया था जिसे गरम दल के नाम से जाना जाता है। तो उस लाल बाल पाल तीन व्यक्तियों में एक व्यक्ति था बाल, जिसका पूरा नाम था बाल गंगाधर तिलक। तो बाल गंगाधर तिलक का यह मानना है कि आर्यन मूल तौर पे उत्तरी ध्रुव से चलकर आए थे, ठीक है, उत्तरी ध्रुव से चलकर आए थे। यह कई बार सवाल पूछा गया है, चाहे UPSC हो, नेट जेआरएफ का एग्जाम हो या फिर किसी भी एग्जामिनेशन में आप Vedic Civilization के सवाल को उठाएंगे तो यह सवाल आपको वहां पर मिल जाएगा, ठीक है। तो बाल गंगाधर तिलक का कहना था कि उत्तरी ध्रुव से चल करके आए थे। उसके बाद the Max Muller नाम के एक स्कॉलर हुए हैं, ठीक है, यह बहुत ही फेमस स्कॉलर हैं और यह जो है सबसे ज़्यादा मान्यता प्राप्त वाला इन्होंने तर्क दिया है, ठीक है। भारत में अभी भी किसी के आप स्कॉलर के मुंह से सुनेंगे तो वो लोग आर्यन को मिडिल ईस्ट से ही बोलते हैं कि आर्यन मूल तौर पे मध्य एशिया से चल करके आए थे। तो यह निष्कर्ष मूल तौर पे मैक्स मूलर महोदय ने दिया था। किन्होंने? मैक्स मूलर ने, ठीक है। मैक्स मूलर का कहना था कि आर्यन एशिया के एशिया के मिडिल ईस्ट से, यानी कि मध्य एशिया से चल करके आए हैं, ठीक है, माफ करिएगा मिडिल ईस्ट नहीं, मिडिल एशिया से चल करके आए हैं। और उन्होंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि उनका मानना था कि पामीर के पठार से, ठीक है, वहाँ पर पामीर का पठार पाया गया है, तो पामीर के पठार से ये लोग माइग्रेट करके इंडिया आए थे। और यह सबसे ज़्यादा मान्यता प्राप्त निष्कर्ष है, इसके लिए इसको आप स्टार मारकर लिख लीजिएगा। उसके बाद आते हैं गंगानाथ झा और डी एस त्रिवेदी और एल डी कल।
तीन विद्वान हैं, तीन स्कॉलर हैं, तीन हिस्टोरियन हैं और इन तीनों का मानना यह है कि नाम एक बार फिर से सुनिए, गंगानाथ झा, डी एस त्रिवेदी और एल डी कल। इन तीनों का मानना यह था कि आर्यन मूल तौर पे भारत के ही रहने वाले हैं और उन्होंने कहा कि कश्मीर तथा हिमालय के क्षेत्र से चलकर ये लोग नीचे की ओर, दक्षिण की ओर आए थे। क्लियर है? यह यह टोटल आर्यन डिबेट था दोस्तों, छह तरीके का, यानी छह तरीके का डिबेट्स है, छह तरीके का निष्कर्ष है, छह ग्रुप है डिफरेंट टाइप के स्कॉलर्स का। मेरे ख्याल से यह सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी और आप हमारे साथ इसे लिखे भी होंगे। अब हम लोग बात करते हैं मूल तौर पे ऋग्वैदिक काल का। जब आप अध्ययन करना चाहोगे तो अध्ययन करने के लिए किन किन सोर्सेज पे आप निर्भर करोगे, तो उसमें मूल तौर पे पहला सोर्स है जो कि सबसे महत्वपूर्ण सोर्स है और एक मात्र एकमात्र सोर्स है जिसका नाम है ऋग्वेद, और वह लिटरेरी सोर्सेज के अंतर्गत आता है। तो अब हम लोग बात करेंगे सोर्सेज के बारे में, और सोर्सेज हमारे पास कौन सा है, लिटरेरी सोर्स है और उसका नाम क्या है, ऋग्वेद। वेद का शाब्दिक अर्थ यदि आपसे कोई पूछे कि वेद का लिटरल मीनिंग क्या होता है तो उसका मतलब होता है ज्ञान, और आर्य का लिटरल मीनिंग क्या होता है, श्रेष्ठ। ठीक है, श्रेष्ठ, यह दोनों याद रखिएगा। तो वेद जो था मूल तौर पे वह श्रुति पर आधारित था, ठीक है, क्योंकि उस समय हमारे पास लेखन कला नहीं था, ठीक है, लेखन कला नहीं था, इसलिए लिख कर बातें नहीं होती थी। जैसे मान लीजिए कि आपके गुरु ने आपको कोई चीज़ पढ़ाया, फिर आपने उस चीज़ को समझा, फिर आप अपने अगले जनरेशन को सेम चीज़ समझाएंगे। तो उसी तरीके से ऋग्वेद चलता आ रहा था, एक लंबे समय तक चलता गया और लास्ट में जाकर के गुप्त काल में इसको किताब के रूप में संकलित किया गया। तो आपसे पूछा जाए कि वेद मूल तौर पे किस पर आधारित है, तो श्रुति पर आधारित है, सुनने की पद्धति पर आधारित है। क्लियर है? आगे आते हैं, ऋग्वेद का समय बताया गया है 1200 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व। ठीक है, यहाँ पर मैंने बताया था 1600 बीसी से लेकर 1200 बीसी, जब थाईलैंड के बानैची से हमें लोहे का प्रमाण मिला था। यहाँ पर देखो ऋग्वेद का टाइम बताया गया है 1200 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व। ठीक है, ऋग्वेद में कुल एक संहिता है। कितने? एक संहिता है, आप लिखते चलना। ऋग्वेद में एक संहिता है, दस मंडल है। ठीक है, एक संहिता दस मंडल है। दस मंडल में से दो से लेकर के सातवें मंडल तक, ठीक है, दो से लेकर के सातवें मंडल तक को बोला गया है प्राचीन मंडल। यह बहुत पुराना मंडल है। उसके बाद इसके कुल तीन पाठ मिलते हैं। ठीक है, ऋग्वेद में टोटल तीन पाठ हैं, तीन अध्याय हैं, और उस तीन अध्याय कौन कौन है? पहला अध्याय जिसका नाम है साकल पाठ, ठीक है, साकल पाठ, और इसमें दस सौ सत्रह यानी एक हजार सत्रह मंत्रों को शामिल किया गया है। किसमें? साकल पाठ में। उसके बाद दूसरा हमारे पास है बालखिल्य। ठीक है, ध्यान रखिएगा बालखिल्य, आगे चल करके बालखिल्य एक सूक्त भी होता है जो ऋग्वेद में ही हमें मिलता है। तो ध्यान रखिए बालखिल्य नामक पाठ में टोटल ग्यारह मंत्र को शामिल किया गया है। कितना? ग्यारह मंत्र को शामिल किया गया है। उसके बाद तीसरा हमारे पास जो पाठ है उसका नाम है वास्कल पाठ।
ठीक है, वास्कल पाठ, और वास्कल पाठ में टोटल 56 यानी छप्पन मंत्रों को शामिल किया गया है। तो एक बार फिर से देखिए आप, तीन पाठ थे, कौन-कौन? साकल, बालखिल्य और वाष्कल। ठीक है, साकल पाठ में 1017 मंत्र थे, बालखिल्य में 11 मंत्र थे, उसके बाद वाष्कल में 56 मंत्रों को शामिल किया गया था। उसके साथ साथ दोस्तों चार समुद्रों की चर्चा, यानी चार समुद्रों का वर्णन किया गया है। ऋग्वेद का जब आप अध्ययन करेंगे तो उसमें बताया गया है कि इस दुनिया में टोटल चार समुद्र हैं। उसके बाद आगे आते हैं, उसमें टोटल 42 नदियों का जिक्र मिला है। कितने नदियों का? 42 रिवर्स का उसमें चर्चा किया गया है। बताया गया है कि टोटल 42 नदियां अभी पूरी दुनिया में है। किसमें बात किया गया है? ऋग्वेद में बातें हुई हैं। उसमें मुख्य तौर पे सरस्वती को नदीत्मा कहा गया है। नदीत्मा शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है दोस्तों नदियों की माँ। नदियों की माँ कहने का अर्थ है कि यहाँ से कई सारी नदियां निकली है, इसीलिए सरस्वती को कहा गया है नदीत्मा। यह सवाल न जाने कितनी बार पूछा गया है। आप प्रीवियस ईयर का जब सवाल उठाओगे तो वहां पर यह सवाल आपको मिलेगा कि निम्न में से किस नदी को नदीत्मा की संज्ञा दी गई है, तो वह है सरस्वती। ठीक है, वह कौन सी नदी है? सरस्वती। उसके बाद गंगा का दो बार उल्लेख मिला है दोस्तों ऋग्वेद में। कितनी बार? गंगा का दो बार उल्लेख मिला है। एक बार प्रत्यक्ष तौर पे उल्लेख मिला है और दूसरी बार अप्रत्यक्ष तौर पे उल्लेख मिला है, यानी एक बार प्रत्यक्ष तौर पे, एक बार अप्रत्यक्ष तौर पे। गंगा का टोटल कितनी बार उल्लेख मिला है? दो बार, ध्यान रखिएगा। उसके बाद यमुना का तीन बार उल्लेख मिला है। ठीक है, यमुना का तीन बार उल्लेख मिला है। इस दौर में तीन इंपॉर्टेंट नदियां हैं, सरस्वती, गंगा, यमुना। आप फिल्म का भी नाम सुने होंगे, गंगा यमुना सरस्वती। वह कॉन्सेप्ट यहीं से चलता आ रहा है, ऋग्वेद से ही चलता आ रहा है। उसके बाद देखोगे ऋग्वेद में समुद्र के लिए अर्णव शब्द का इस्तेमाल किया गया है। तो आपसे कोई पूछे कि अर्णव शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो उसका अर्थ होता है समुद्र। या फिर आपसे यह पूछे कि ऋग्वेद में समुद्र के लिए किस शब्द का इस्तेमाल किया गया है, तो वह है अर्णव। क्लियर है? अर्णब गोस्वामी नहीं, ठीक है, तो अर्णव यहाँ ध्यान रखना। उसके बाद आगे आते हैं हम लोग, यह टोटल ऋग्वेद के बारे में था कुछ पॉइंट, इसमें कुछ चीज़ें और शामिल करना है। तो जब हम लोग आगे पढ़ेंगे तो उसमें ऋग्वेद से जो जो चीज़ें और नई नई चीज़ें मिली हैं उन सारे चीज़ों को हम लोग शामिल करेंगे और एक एक पॉइंट को पढ़ेंगे, एक भी चीज़ हम लोग छोड़ने वाले नहीं हैं। उसके बाद हम लोग बात करते हैं अब भौगोलिक स्थिति के बारे में। ठीक है, मैंने बोला था कि हम लोग पांच कंडीशन को पढ़ेंगे, geographical, social, political, cultural and उसके साथ साथ सोशल। ठीक है, यानी पांच इकोनॉमिकल, पांच तरह के कंडीशंस हैं। पहला कंडीशन हमारे पास है भौगोलिक स्थिति। ठीक है, यानी कि उस समय का Geographical Extent क्या है ऋग्वैदिक पीरियड का। जब ऋग्वेद में जब सिविलाइजेशन एग्जिस्ट कर रही थी तो उसका कहाँ कहाँ एक्सपेंशन हुआ था, उसका एक्सटेंट कहाँ कहाँ था, उसके लिमिटेशंस के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाउंड्री के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए एक एक करके बातें करते हैं, आप हमारे साथ लिखते चलना।
पहली बात, अफगानिस्तान से लेकर के गंगा घाटी तक, कहाँ तक? अफगानिस्तान से लेकर गंगा घाटी तक ऋग्वैदिक काल में Vedic Civilization का विस्तार हो चुका था। ठीक है, कहाँ से एक्सपेंशन हुआ था? अफगानिस्तान से लेकर के गंगा नदी घाटी तक। ठीक है, मान लो यह भारत का मैप है तो अफगानिस्तान यहाँ पर है, गंगा नदी घाटी यहाँ पर है, उत्तर प्रदेश और बिहार का इलाका, तो इतना इसका एरिया एक्सपैंड हो चुका था। उसके बाद देखो आ, उसके बाद देखो हिमालय पर्वत, ठीक है, हिमालय पर्वत से ही इसका बाउंड्री शुरू हो रहा है और हिमालय पर्वत का एक चोटी थी जिसको बहुत फेमस चोटी बोला गया है, उसके लिए इन्होंने एक शब्द का इस्तेमाल किया गया है जिससे सवाल पूछा जाता है, याद रखिएगा उस चोटी को इन्होंने मुजबंत चोटी कहा है, मुजबंत, ठीक है, मुजबंत चोटी कहकर पुकारा है। उसके बाद कहा है कि मुजबंत चोटी जो है वो विशेष तौर पे सोम के लिए, ठीक है, सोम एक तरीके का रस होता था जिसका देव, जिसको देवता के द्वारा सेवन किया जाता था, तो ध्यान रखिएगा सोम के लिए फेमस था, ठीक है, सोम एक तरीके का पौधा होता था जो मुजबंत चोटी यानी हिमालय पर्वत की एक सबसे फेमस चोटी थी मुजबंत चोटी, वह सोम के लिए फेमस थी, सोम के पौधे के लिए प्रसिद्ध थी। आगे आते हैं हम लोग बात करते हैं भौगोलिक स्थिति के बारे में। यह सप्त सैंधव प्रदेश में फैला हुआ था। सप्त सैंधव प्रदेश, सप्त सैंधव का क्या अर्थ है? सप्त का मतलब सात होता है, ठीक है, सप्त का मतलब सात होता है, यानी सात प्रदेशों में फैला हुआ था, सात नदियों के किनारे फैला हुआ था। कौन कौन नदियां थी? पहला नदी का नाम है शत्रुदी, ठीक है, ध्यान रखिएगा शत्रुदी जो है निक नेम है, उस दौर में पार्टिकुलर यूज किया जा रहा है सतलज नदी के लिए, ठीक है, सतलज जो कि पंजाब की नदी है, सतलज नदी के लिए आप ध्यान रखिएगा 1931 ईस्वी में 23 मार्च 1931 ईस्वी को जब भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई थी लाहौर सेंट्रल जेल में, उसके बाद उनके लाश को, उनके शव को उनके परिजनों को नहीं दिया गया था और अंग्रेज अधिकारियों द्वारा उनके शव को जला दिया गया था और उनके शव के बचे टुकड़े को सतलज नदी में फेंक दिया गया था। उसी सतलज नदी की बात कर रहे हैं हम लोग, तो सतलज नदी के लिए यहाँ पर शत्रुदी शब्द का इस्तेमाल किया गया है। दूसरा नदी है रावी, ठीक है, रावी नदी के बारे में आपने पढ़ा होगा, हड़प्पा सभ्यता का जब आप लेक्चर देखे होंगे तो वहां पर हमने डिटेल में बताया था कि हड़प्पा रावी नदी के किनारे, रावी नदी के बाएं तट पर बसा हुआ था, तो उसी रावी के बारे में बात कर रहे हैं। तो ऋग्वैदिक काल में, ठीक है, कब? ऋग्वैदिक काल में रावी नदी के लिए एक अलग शब्द का इस्तेमाल किया गया है जिसका नाम है पौरुषणी। तो आपसे सवाल पूछा जाता है कि रावी नदी के लिए किस शब्द का इस्तेमाल किया गया है, तो ध्यान रखिए पौरुषणी शब्द का, सतलज के लिए शत्रुदी शब्द का।
उसके बाद तीसरा नदी हमारे पास अस्किनी, ठीक है, अस्किनी नदी जो कि चिनाब नदी के लिए इस, इस नाम का प्रयोग किया गया है, तो ध्यान रखिएगा चिनाब के लिए अस्किनी शब्द का इस्तेमाल किया गया है। उसके साथ साथ ब्यास नदी के लिए, ठीक है, ब्यास नदी के लिए बिपाशा शब्द का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है, ब्यास नदी के लिए बिपाशा शब्द का इस्तेमाल किया गया है, बिपाशा बसु के नाम से इसको याद रखिएगा। उसके बाद आते हैं झेलम, ठीक है, झेलम नदी के लिए बितस्ता शब्द का इस्तेमाल किया गया है। कौन से शब्द का? बितस्ता, झेलम नदी, यह भी पंजाब की नदी है। उसके बाद सरस्वती नदी, सरस्वती के लिए किसी भी अन्य शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है क्योंकि सरस्वती नदी खुद नदियों की माँ थी, इसके लिए किसी भी तरीके का कोई अलग शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। उसके बाद सातवां और लास्ट नदी जिसका नाम है सिंधु नदी, जिसके आधार पर इसे सप्त सैंधव प्रदेश कहा गया था। तो टोटल सात नदियों के किनारे ऋग्वैदिक काल का एक्सटेंट था, उसका एक्सपेंशन था। कौन कौन नदी? शत्रुदी, पौरुषनी, अस्किनी, बिपाशा और वितस्ता, सरस्वती और सिंधु नदी के किनारे उसका विस्तार था। तो मेरे ख्याल से आज का लेक्चर आपको कंप्लीट रूप से समझ में आया होगा। आज के लेक्चर को हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं, फिर हम लोग अगले लेक्चर में हम लोगों की मुलाकात होगी और उसमें मुख्य तौर पे हम लोग बातें करेंगे Aryan Debates तो हमने पढ़ लिया, उसके बाद अब बात करेंगे पॉलिटिकल एंड सोशल इंस्टीट्यूशन के बारे में, उनकी सामाजिक और राजनीतिक स्थिति क्या थी, आर्थिक स्थिति क्या थी और किस तरीके से पॉलिटिकल सिचुएशंस थे, उन तमाम चीज़ों के बारे में हम लोग बात करेंगे अगले लेक्चर में। तो आज का वीडियो हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो को ख़त्म करने से पहले हमारा आपसे अनुरोध है कि यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि अगली बार जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और आप उन तमाम दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए जो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं और उनके सिलेबस में इतिहास विषय को शामिल किया गया है। और यदि आप यूजीसी नेट की तैयारी इतिहास विषय के साथ कर रहे हो तो आपको निश्चित तौर पे जुड़ना चाहिए, क्योंकि मैं स्पेशली यूजीसी नेट के लिए पढ़ाता हूं और उसी के सिलेबस से इसे आगे क्लास भी लेता हूं, ठीक है, तो ध्यान रखना। उसके अलावा किसी अन्य विषय के साथ आप यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारे साथ पेपर वन के लिए जुड़ जाओ। पेपर वन की संपूर्ण तैयारी मैं करवाऊंगा और फ्री ऑफ कॉस्ट। यदि आपको पेपर वन के कुछ वीडियोस देखने हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हो। हमने एक चैप्टर को ख़त्म किया है कम्युनिकेशन को, उसके बाद एक बार आप चैप्टर को पढ़िए कम्युनिकेशन को, हमारे लेक्चर को देख लीजिए, उसके बाद आप सवाल बनाइए यूजीसी नेट का या फिर किसी भी एग्जामिनेशन में कम्युनिकेशन से सवाल पूछे गए हैं तो आप सवाल उठा करके बनाइए। निश्चित तौर पे 80 टू 90 प्रतिशत क्वेश्चंस आपसे बन जाएंगे। 10 प्रतिशत की गारंटी मैं नहीं देता हूं, 80 से 90 परसेंट यदि आप बना लेते हो तो निश्चित तौर पे आपके पास जेआरएफ आपका रिजल्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, यहीं पे वीडियो को एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।